गुद मॉर्निंग क्लास सेवन एक्ससाइज 2.5 का कॉश्चन नमर एट देखते हैं वीटा श्यामा बॉट 5 केजी 300 ग्राम एपल्स और 3 किलोग्राम 250 ग्राम मैंगोज एपल्स और मैंगोज खरी दे उसने सरड़ा ने 4 किलोग्राम 800 ग्राम औरंजेज और 4 किलोग्राम 150 ग्राम बनानास खरी दे किसने ज़्यादा फ्रूट खरी दे आपको यह बताना है तो सीडिसी बात है पर यह आप देख लिजेए श्यामा ने एपल कितने खरी दे फाइव केजी 300 ग्राम तो आप सको कनवर्ट कर लिजे डेसिमल फ़र में किलोग्राम में 5 तो यह पहले सी किलोग्राम में प्लस 300 ग्राम को आपने लिख दिया 300 upon 1000 क्योंकि 1 ग्राम इस इकौल टू 1 upon 1000 किलोग्राम होता है न तो इसलिए तो 0.300 ग्राम हो गया है तो 5 प्लस 0.300 किलोग्राम मींज 5.300 किलोग्राम ऐसे कनवर्ट कर लिया मैंगोज कितने खरिदे शामा ने 3 kg 250 ग्राम तो आप सीधा लिख दीजे 3.250 kg जिस तरह से यहां किया है न 5 kg 300 ग्राम क्या हुआ 5.300 तो 3 kg 250 ग्राम क्या हो जाएगा 3.250 तो टोटल फूट्स बॉट बाइ शामा 5.300 प्लस 3.2500 जियान देने योग के बात है जब हम डेसिमल नबाइ डेसिमल के नीचे डेसिमल होना चाहिए ठीक है उसके दाये माए नंबर होते हैं तो 8.550 kg आया अच्छा अब देखिए सरणाने अरंजेस कितने खरिदे 4 kg 800 ग्राम यानि कि 4.800 kg बनानास 4.150 kg तो टोटल फ्रूट्स बाट बाइ श्यामा फ्रूट्स बाट बाइ श्रला तो औरंजेस 4.800 और बनानास 4.150 इनको एड़ कर दीजिए 059 तो आप देखिए सरला ने श्यामा ने 3.250 फ्रूट्स करी दे और सरला ने 8.950 तो लिखेंगे सरला बाट मूर फ्रूट्स कितना ज्यादा वी आप निकान दीजिए सरला ने खरीदे 8.950 kg उसमें से आप गटा दीजिए जो श्यामा ने खरीदे 8.550 kg तो गटाएंगे आप तो 0.400 kg या सीधा सेदा कह सकते हैं 400 ग्राम का मतलब क्या हुआ 400 ग्राम ज्यादा फ्रूट्स करी दिए ठीक है Q9 देखिए How much less is 28 km than 42.6 km क्या पुचा है 42.6 km 28 km से कितना कम है तो आप सिधा सिधा बता दीजिए 28 km is less than 42.6 km by आप सिधा निकाल दीजिए 42.6 minus 28.0 क्योंकि 28 है तो एक डेसिमल लगा के 0 प्लेस कर दीजिए क्योंकि डेसिमल की निचे डेसिमल लगते हैं सब ट्रक करते समें 6 अच्छा 12-4 12-8 4 और 3 यहां बचा 3-2 1 तो 14.6 km तो आप क्या लिखेंगे 28 km is 14.6 km less than 42.6 km तो इसमें ज्यादा कोई दिक्कत है है नहीं आसान सा सवाल है सब्ट्रक्शन करना है तो आप सब्ट्रक करेंगे डेसिमल नमश को तो डेसिमल की डीचे डेसिमल होना चाहिए आप 28 में डेसिमल नहीं है तो आप डेसिमल बना लीजिए 28.0 कर लीजिए आप कितने भी 0 आगे लगा सकते हैं तो इस तरह से गटा of decimal numbers by 10, 100 और 1000 ठीक है तो जब आप किसी decimal number को 10 से multiply करें या 100 से multiply करें या 1000 से 10 में कितने zeros है एक, 100 में कितने zeros है दो, 1000 में कितने zeros है तीन तो when a decimal number is multiplied by 10, 100 और 1000, okay the decimal point in the product is shifted to the right by as many places as there are zeros over 1 एक के साथ कितने zeros है उतने ही right hand side में decimal shift हो जाएगा देखे जैसे 2.75 है इसमें 10 का multiply किया तो decimal एक प्लेस आगे के सक जाएगा right hand side की तरफ को, तो क्या हो जाएगा, इस decimal यहाँ आ गया तो 27.5 अगर 2.75 में 100 का multiply करूँ इसमें कितने zeros हैं, दो zeros है तो दो place right hand side की तरफ जाएगा decimal, यहाँ से यहाँ चला गया 275 हो गया, 275.0 means 275 हो है ना, जैसे 2.8695 में 1000 का multiply किया, तो 0 से हैं तो 3 place decimal right hand side की तरफ खिसका देंगे जब आप 1000 से multiply कर रहे हैं, यहाँ था, तो 1, 2, 3, तो यहाँ पे आ जाएगा, तो क्या हो गया, 286 9.5, ओके, तो इस चीज को जाएगा, जैसे 2.8695 को अगर मैं 100 से multiply करों, तो क्या होगा बच्चों देखो, आप खुद देखो, 2 place खिसकाऊंगा ना, decimal को, तो यह हो जाएगा, 286.95, ठीके, ना, इस चीज को जहाँ रखना है, यह तो तब था, जब decimal number को 10, 100 और 1000 से multiply करना है, तो सिधा-सिधा, यह trick आप याद रखिए, अगर 10 से multiply करेंगे, तो decimal एक place right hand side कर दीजिए, 100 से करेंगे, तो decimal, 2 place right hand side में खिसका दीजिए, 1000 से multiply करेंगे, तो decimal, 3 place right hand side में खिसका दीजिए, याद रखिए इस चीज को, ठीक है, बहुत ही important point है यह, इसको आप note book में note में करेंगे विटा, अच्छा, जब हम बात करते हैं, दो decimal numbers को multiply करने की, when we multiply two decimal numbers, we multiply the numbers as it is, numbers को ऐसी multiply कर लिजिए, और place the decimal points equal to total number of decimal places of both decimal numbers, यादि कि दोनों का ही decimal place को count कर दीजिए, जैसे 1.2 into 1.7, तो आप number number multiply कर दीजिए, 12 into 17, यह हो गया आपका, 204, अब एक place decimal इसका है, एक place decimal, इस 1.2 का है, एक place decimal 1.7 का है, तो कित्य places हो गए, 1 place of 1.2, plus 1 place of 1.7, यानि कि total two places of decimals हो गए, तो दो place के वाल right hand side से decimal लग देंगे, 1, 2, 2.04, two places from right, numbers as it is multiply करिए, और दोनों के ही decimal points, places count कर लिजिए, उन दोनों के sum के वराबर decimal points यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, 2.04, ठीक है, तो इस इसको ध्यान रखिए, अच्छा, आप देखे, exercise तो, अगर ये basic चीज़ें अगर आपको समझ में आ गई है, तो exercise तो कुछ भी नहीं है, बच्छों, exercise में कुछ नहीं है, जैसी कि मैंने आपको कहा, आप पहले सीदे-सीदे numbers को multiply कर दीजिए, okay, सीदे-सी numbers को multiply कर दीजिए, देखिए, 2 into 6, कितना हुआ, 12, तो 0.21 प्लेश है, यहाँ कोई decimal प्लेश नहीं है, तो 1.2 इसका answer हो गया, 8 into 4.6, तो आप ऐसा कर दीजिए, 46 को पहले 8 से multiply करके देखिए, number number को, 8, 6 जा 48, carry on 4, 8, 4 जा 32, and 4, 36, तो आप यहां लिक दीजिए, 368, तो decimal कहां आया, यहां एक प्लेश ही है decimal, तो 36.8 यहां से एक प्लेश ही तरख दिया, 271 into 5, तो 2.71 into 5 है, तो आप 272 into 5 करके देखिए, 5 जा 5, 5 से जा 35, carry on 3, 5 जा 10, 3, 13, तो यह आया, 1, 3, 5, 5, decimal कहां आयेगा, इसमें कोई decimal प्लेश नहीं है, इसमें देखिए, 1, 2 decimal प्लेश है, तो 13.55 आ गया, ओके, इस तरह से, तो जैसे यह आया, 80.4, अब देखिए, 0.0527, तो 5, 7 से कितना होता है, 35, अब दो प्लेश डेसिमल लगा दीजिए, 1, 2, तो यहां आगया, 0.35, ओके, 211.02 इंटो 4, 211.02 को 4 से मंटिब्लाई करिए पहले, ठीक है, तो क्या है, आपके पास, नंबर नंबर मंटिब्लाई करने पर, 84408, अब इसमें कोई decimal प्लेश नहीं है, इसमें है, 1, 2 decimal प्लेश is, 1, 2 decimal प्लेश is, 844.08, ओके, इस तरह से, 2 इंटो, 0.86, 86 इंटो 2 करिए, 261, 122, carry on 1, 281, 16, plus 1, 17, तो क्या आजाएगा, 1.72, दो प्लेश हैं यहां पर, तो दो प्लेश के बाद, इसमें कोई प्लेश वैली, प्लेश नहीं है, ठीक है, याद रखिए, अगर यहां 2.0 भी लिखा होता है, तो उसको count नहीं करेंगे, decimal की बाद, 0s count नहीं होगे, ठीक है, अगर कोई number नहीं है, decimal की बाद, माल दीजी, अगर, ऐसा होता, तो आप यह मत कहिए, कि सर, यहां 3 प्लेश है, नहीं, या तो आप 20 से multiply करेंगे, 86 को, आप इसको 2.0 को 2 मानिए, ठीक है, तो दो प्लेश की बाद, यहां 2 प्लेश की आपको find करना है, जबकि इसकी length क्या दे रखी है, length दे रखी है, 5.7 cm, और breadth क्या दे रखी है, 3 cm, तो इसका area find करेंगे, area of rectangle, rectangle का area क्या होता, बच्चों, formula, length into breadth, लंबाई गुना, चोड़ाए, किसी भी, rectangle का area हम कैसे निकालते हैं, class 6 में अपने पढ़ा होगा, यह length है, यह breadth है, तो इसका area length into breadth, तो length क्या है, 5.7 है, breadth क्या है, 3 है, multiply करिए, 57 को 3 से, और एक place के बाद, decimal लगा देंगे, 3, 7, 21, carry on 2, 3, 2, 5, 15, and 2, 17, तो यह आगया, 17.21, centimeter square, centimeter into centimeter, centimeter square, ठीक है, त्यान से देखिए numbers को numbers की तरह multiply कर लिजे बाद में decimal place यहां count कर लिए एक ही place है तो right hand side से एक place पे decimal लगा देंगे आप ओके इस तरह से question number 3 देखिए इन सब की value find करनी है 1.3 into 10 36.8 into 10 153.7 into 10 है ना इस तरह से 4th है 168.07 into 10 5th है 31.1 into 100 अब आप समझी रहे होंगे की इनकी answer के आएंगे आप तो orally भी इसको कर पा रहे होंगे 3.62 into 100 43.07 into 100 ठीक है इस तरह से तो 1.3 into 10 जब आप 10 से multiply करते decimal कहाँ चला जाता है एक प्लेस राइट को चला जाता है ना तो यहां गया 13 यह decimal यहां आया तो 13 point हुआ 13 point का मतलब 13.0 यानिके 13 10 से multiply करिए तो decimal यहां एक प्लेस चला गया राइट हैं साइट को तो 368 153.7 into 10 तो 1537 क्योंकि एक प्लेस डेसिमन लाइट को किसका है अगर 10 से multiply किया 168.07 into 10 तो एक प्लेस डेसिमन यहां किसका हैगा किसक जाएगा यहां पर तो 1680.7 हो जाएगा 31.1 into 100 अब आप देखिए 100 से multiply कर रहे हैं तो दो प्लेस होना चीए अब यहां तो एक ही प्लेस है भई तो एक प्लेस आप और बना देंगे 0 पूट करके 156.1 देखिए decimal नमर को हमेंच ऐसी पढ़ते हैं 156.1 into 100 तो दो प्लेस जाएगा एक ही प्लेस है एक प्लेस और 0 रखके बना देंगे 15610 एक प्लेस तो यह था एक प्लेस और बनाना है तो एक 0 प्लेस कर दीजिए देखिए आप इसके पीछे कितने भी 0 लगा देजिए वो 156.1 ही रहेगा देखिए 156.10 156.100 कितने भी 0 लगाईए आप decimal के बात के नमबर के बाद मतलब उसका 156.1 ही रहेगा अब क्यूकि हमें दो प्लेस बनानी थी तो एक प्लेस यहाँ 0 पूट करके मनानी बड़ी 3.62 देखिए कभी भी आप इसको 3.62 नहीं कहेंगे decimal के बाद single single पड़ा जाता है 3.62 तो दो प्लेस के आट decimal जाएगा है ना तो एक और दो एक और दो प्लेस हैं तो तो 62 आ गया 4307 इंटो 100 तो यह हो गया 43 4307 हो गया 43.07 इंटो 100 तो दो प्लेस के सक गया है है राइट हैं साइड में 4307.00 यानि कि 4307 ओके इस तरह से हैं बच्चों